गनेशा गनेशा गनपति बाप्पा मोरिया नमश्कार दोस्तों गनपति का तैवार आ रहा है हर तरफ जोरो शोरो से चयारी चल रही है दोस्तों बहुत से लोग अपने घरों में गनपति की स्थापना करते हैं बड़े-बड़े मंदिनों में बड़ी-बड़ी मूर्थियों की स्थापना होते हैं और बहुत सारी सुसाइटीज में बहुत सारी फंक्शन्स होते हैं लोग अलग-अलग तरह से गनपती का तैवार मनाते हैं तो दोस्तो आईए आज कुछ अलग धंग से इस तैवार को मनाएं दोस्तो इस बार जब गनपती बपा आए तो आपने उनसे खूब सारी बाते करनी हैं उनके साथ बैखना है उनके साथ समय वितीत करना है और अपने मन की सारी बाते कहनी है अपनी पूरे आने वाले साल की प्लानिंग जो आपने अपने मन में सोची है सारी की सारी गनपती बपा के साथ discussion करना है दोस्तों जिस तरह से हमारे घर में जब कोई महमान आता है तो हम उसकी बहुत सारी खातिरदारी करते हैं और उस खातिरदारी के साथ उसके साथ खूब सारी बाते भी करते हैं इसी तरीके से हमने गर्णपती पपा की खातिरदारी तो खूप सारी करनी ही करनी है उसके साथ उन से खूप सारी बाते करनी है खूप सारी energy लेनी है खूप सारी blessings लेनी है कि हमारा आने वाला साल बहुत ही खुशियों भरा हो बहुत ही mangal मैं हो बहुत ही बढ़िया हो ऐसा हमने करना है दोस्तों अगर आपको इस तरह की हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो आप हमारे चैनल एस्टो बजार को जादा से जादा लाइक करें, जादा से जादा सब्सक्राइब करें, जादा से जादा कमेंट करें, जादा से जादा शेहर करें, आपकी दोस्त मानप्रीत शान लेए